नमस्ते, मेरे प्यारे देश्वासियों, कोरोना वैश्विक महामारी के खिलाब भारत की लड़ाई बहुत मजबूतिक के साथ आगे बढ़ रही है। आप सभी देश्वासियों की तपस्या आपके त्याग की वज़े से भारत अब तक कोरोना से होने वाले नुक्सान को काफी हद तक टालने में सफल रहा है। आप लोगों ने कस्ट सहकर भी अपने देश को बचाया है। हमारे इस भारत वर्स को बचाया है। मैं जानता हूँ आपको कितनी दिक्कत आई है। किसी को खाने की परिशानी। किसी को आने जाने की परिशानी। कोई घर परिवार से दूर है। लेकिन आप देश की खाति एक अनुशासित सिपाय की तरह अपने करतव्य निभा रहे हैं। मैं आप सबको आदर पुर्वक नमन करता हूँ। हमारे समिधान में जिस वी दपीपल अफ इंडिया। वी दपीपल अफ इंडिया की शक्ति की बात कही गई है। यही तो है वो। बाबा साथ डॉक्टर भीमराव आमबेर्टरक जी की जन्म जैंती पर हम भारत के लोगों की तरप से अपनी सामुहिक शक्ति का यह प्रदर्शन यह संकल्प बाबा साथ को सच्ची स्थ्धाजली है। बाबा साथ का जीवन हमें हर चुनोती को अपनी संकल्प शक्ति और परिश्थ्रम के बल्बूते पर पार करने की निरंतर प्रेनना देता है। मैं सभी देश वाशियों की तरप से बाबा साथ को नमन करता हूँ। साथियों यह देश के अलग-अलग हिस्सों में अलग-अलग त्योहारों का भी समय है। और वैसे भी भारत तो उत्समों से भरा रहता है, उत्समों से हरा रहता है, उत्समों के बीच खिल-खिलाता रहता है। बैसाखी, पोहेला बैसाख, पुथान्डू, बोहाग भी हूँ, बीशु के साथ अनेक राज्यों में नए वर्ष की शुरुवात हुई है। लोकडाउन के इन बंधनों के बीच मैं देश के लोग जिस तरह नियमों का पालन कर रहे हैं, जितने संयम से अपने घरों में रहकर त्योहार बड़ी सादगी पुण तरीके से मना रहे हैं। ये सारी बातें बहुती प्रेरक हैं, बहुती प्रसंसलिया हैं। मैं नए वर्ष पर आपके परिवार जन के उत्तम स्वात की मंगल कामना करता हूं। साथियों, आज पूरे विश्व में कोरोना वैस्विक महमारी की जो स्थिती हैं। हम सब उसे भली भाती परिचीत हैं। अन्य देशों के मुकाबले भारत ने कैसे अपने यहां संक्रमन को रोकने के प्रयास किये। आप इसके सहबागी भी रहे हैं और साक्षी भी। जब हमारे हां कोरोनों का एग भी केस नहीं था। उससे पहले ही भारत ने कोरोना प्रभावित देशों से आने वाली यात्रियों की एरपोर्ट पर स्क्रेनिंग शुरू कर दी थी। कोरोना के मरीज सो तक पहुँचे। उससे पहले ही भारत ने विदेश से आए हर यात्रि के लिए 14 दिन का आइसोलेशन अनिवार्य कर दिया था। अनेक जगहों पर मॉल हो, थियेटर हो, क्लब हो, जीम हो, बंद करिये जा चुके थे। साथियों, जब हमारे हाँ कोरोना के सिरफ पान सो पचास केस थे। तभी भारत ने 21 दिन के संपोन लॉकडाउन का एक बहुत बड़ा कदम उठा लिया था। भारत ने समस्या बढ़ने का इंतजार नहीं किया, बलकि जैसे ही समस्या दिखी, उसे तेजी से फैंसले लेकर उसी समय रोकने का भरसक प्रयास किया। साथियों, वैसे एक ऐसा संकट है जिसमें किसी भी देश के साथ तुलना करना उचित नहीं है, लेकिन फिर भी कुछ सच्चाईयों को हम नकार नहीं सकते हैं। ये भी एक सच्चाई है कि अगर दुनिया के बड़े-बड़े सामर्थवान देशों में कोरोना से जुड़े आंकड़े देखें। तो उनकी तुलना में आज भारत बहुत संबली हुई स्थिति में हैं।